इस्राइल के सुप्रीम कोट ने बिंजामिन नेतन्याहू के अप्रादे कारोपों का सामना करने के बावजूत सरकार गठन करने के खिलाफ दायर याचिकाओं पर रविवार को सुनवाई शुरू की कारिवाही में 11 नयाधीशों की बड़ी पीठ ने हिस्सा लिया जो आम तोर पर देखने को नहीं मिलता है और इसका सीधा प्रसाडन किया गया ये भी दुरलब ही है इस सुनवाई के जरिये ये देखा जाएगा कि क्या आरोपी नेता सरकार बना सकता है हालाकि देश का कानून सपष्ट रूप से इस पर रोप नहीं लगाता है इसराइल के कानून के मताबिक कैबिनिट मंत्रियों और मेर को आरोपी होने पर स्तीफा देना होगा लेकिन प्रधान मंत्री के लिए त्याग पत्र देना जरूरी नहीं है अगर अदालत नेतन्याहू के खिलाफ फैसला देती है और उन्हें प्रधान मंत्री बनने से रोकती है तो इसराइल राजनीतिक अवस्था में चला जाएगा और देश में बारा महिने में चौथी बार चुनाओ कराने की संभावना बन सकती है नेतन्याहू के खिलाफ रिश्वत लेने, धोका धड़ी करने और विश्वास घात के आरोप इस साल की शुरुवात में लगाए गए थे हालाकि उन्होंने कुछ भी गलत करने से इंकार किया है कोरोना वाइरस की वज़े से उनके मामले की सुनवाई टाल दी गई थी सुनवाई इस महीने के आखिर में शुरू होनी थी नेतन्याहू के शासन के खिलाफ प्रदर्शन हो रहे हैं नितन्याहु ने अपनी प्रतिद्वंदी और पूर्व सेना प्रमुक बैनी गैंस के साथ सत्ता बटवारे का समझोता किया है, जिसके तहट पहले 18 महीने नितन्याहु प्रधान मंत्री बनेंगे और बाद के 18 महीने गैंस सरकार की बागडोर समालेंगे।